साथियों, Assam का इतिहास अपने आप में भारत की यात्रा और संस्कृति की एक अनमोल विरासत है। हम अलग-अलग विचारों, विचारधाराओं को, समाजों, संस्कृतियों को, आस्था और परंपरा को एक साथ जोड़ते हैं। और अहोम राज में सबको साथ लेकर बने शिव सागर, शिव देउल, देवी देउल और विष्णु देउल आज भी इसके उदाहरण है। लेकिन अगर कोई तलवार के जोर से हमें झुकाना चाहता है, हमारी शाश्वत पहचान को बदलना चाहता है, तो हमें उसका जवाब देना भी आता है। Assam और पूर्वोत्तर की धरती इसकी गवाह रही है। Assam के लोगों ने अनेकों बार तुर्कों, अफगानों, मुगलों के आक्रमणों का मुकाबला किया और आक्रमणकारियों को पीछे खदेड़ा। अपनी पूरी ताकत झोंक कर मुगलों ने Guwahati पर कब्जा कर लिया था, लेकिन फिर एक बार Lachit Borphukan जैसे योद्धा आए और अत्याचारी मुगल सल्तनत के हाथ से Guwahati को आजाद करवा लिया। औरंगजेब ने हार की उस कालिख को मिटाने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन वो हमेशा हमेशा असफल ही रहा। Veer Lachit Borphukan ने जो वीरता दिखाई, सराई घाट पे जो साहस दिखाया, वो मातृभूमि के लिए अगाध प्रेम की पराकाष्ठा भी थी। Assam ने अपने साम्राज्य के एक एक नागरिक को जरूरत पड़ने पर अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए तैयार किया था। उनका एक एक युवा अपनी माटी का सिपाही था। Lachit Borphukan जैसा साहस, उनके जैसी निडरता, यही तो Assam की पहचान है। और इसलिए तो हम आज भी कहते हैं, हुनी साने लोरा होत।
लाचित तोरा को था मुगल विजयी वीर इतिहास है लिखा। अर्थात बच्चों, तुमने सुनी है लाचित की गाथा? मुगल विजयी वीर का नाम इतिहास में दर्ज है।